हे ग्यान और भक्ति मार्ग की अनुयाई रिशिगणों आपद्यशक्ति माभूनेश्वरी की कथाओं का श्रवन करना जीवन का परम्सुववसर तथा सोभाक्य है माभद्यशक्ति भूनेश्वरी की मंगलमई और कल्यानकारी कथाओं की श्रवन करने से मन की मलीनता नश्ठ होती है और वहां शुद्धता तथा पवित्रता का प्रवेश होता है जिससे आच्रण भी पवित्र होता है आच्रण के पवित्र होने से जीवन सात्विक तथा सार्थक होता है सात्विक्ता से ही जीवन में सुख और शामती की प्राप्ती होती है तथा मनुष्य स्वर्ग का अधिकारी होता है ये एक निर्विवाद सत्य है इसमें संदेह के लिए कहीं भी कोई स्था नहीं है अतहे रिशिजनों मा भूवनेश्च्वरी का साकार रूपमन में धारन करते हुए ध्यान पूर्वक संपूर्ण शधा एवं भक्ती भाव से एक चित्त होकर मा की लीला कथाओं का श्रमन करें देवाधि देव महादेव जी का विवाह दक्ष पुत्री सतीरानी के साथ संपन्ल हुआ शिव अर्थात मंगल इस मंगल मैं युगल शिव तथा सती ने एक आधर्श पून एवं शिक्छा प्रद धांपत्ती जीवन विथीत किया कि जो प्रते ग्रहस्त के लिए एक अनुपम उदाहरन है शिव सती का जीवन संतोश एवं सुक से पूर्ण था किन्तु माभूव नेश्वरी को तो अपनी लीला रच नहीं थी आता हाँ ये जग बंग का लोटा पीलो छोटा हो या मोटा मन को आनंद मैं बनाए तिन में ही आहतारे दिखाए काम न हो कभी कोटा पीलो ये जग बंग का लोटा पीलो छोटा हो या मोटा ये जग बंग का लोटा पीलो छोटा हो या मोटा पीयो मेरे दीर गुमुक भाग जाएं सब तो नहीं नहीं मुझे दिन में तारे देखने की कदा पीच्छा नहीं अर्थात संपूर भांग सामिकरी द्रिंगी के भाग्य में है पीलो पीलो पूम्ततत्सतशिवशिवशिवशिवशिवnaire कि ब्रहमन को कुछ प्राप्ति होगी अवश्य प्रहमन देव अवश्य गुट गुट पर लिखा है पीले वाले का नाम ये दूसरे लोटे की सामगरी गृण करेंवे प्रवाद क्या सामगरी है इसमें अमरेट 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 तुम्हें कहां से प्राप्त हुआ अरे ब्रामण देवता ये भांग है भांग मैं भोजन की कच्ची सामगरी ग्रान करता हूं मुझे केवल सीधा चाहिए लो मैं लेकर आता हूं लगता है मेरे नहीं कहने से तुम रुष्ट हो गई लाओ पी लेता हूं तुम तुष्ट हो जाओगे प्रुष्ट और तुष्ट के जूले में क्यों जूनने लगे विप्रवर पियो नेत्र पट बंद कर और मन पट खोल कर पियो खूब पियो अतिथी देवो भावववा श्त्री नारी सरवनाश चली जाओ चली जाओ यहां से मुझे नहीं चाहिए तुमारे हाथ का दिया हुआ सीधा क्या हुआ याचक स्त्री के प्रति ये ग्रहना किसलिए है क्योंकि तुम मोहिनी हो माया हो वासना का मूल हो ओ ब्रहमन अपनी अपवित्र जीवा को अपने मुख के भीतर ही रखो बड़ी दुरगंद मही है तुम जानते नहीं किसके सामने खड़े हो ठैरो नंदी हे नारी विमुख ब्रह्म देव मेरे प्रश्न का उत्तर दोगे अवश्य दूंगा किन्तु स्त्री का अर्था तुम्हारा मुख नहीं देखूंगा अब आगे हो तुम असत्य कहोगे तो पाप की भागी होगे सत्य कहो क्या तुमने अपनी माता का मुख भी कभी नहीं देखा माता का मुख देखना तो स्वाभाविक था वो तो देखा ही था तो उसी स्वाभाविक धांग और द्रिष्टी से प्रतिक स्त्री को अपनी माता समझकर उसका मुख क्यो नहीं देखते इस स्रिष्टी का स्रजन भी तो आद्धी शक्ति मा भुवनेश्वरी ने किया है क्या उस मादेश्वरी का मुख भी नहीं देखोगे स्त्री भी तो मा का ही शक्ति रूप है ब्राह्मन देवता मा इस अज्यानी को शमा करो मा उठो ब्राह्मन देवता और मुझे बताओ कि तुम्हारे मन में स्त्री के पती इतनी ग्रणा क्यों है दुखत प्रसंग है माता मैं जिस गुरकुल में अध्यन करता था वहां गुरुजी ने हमें बताया था कि जिस प्रकार बादल की छाया और गहरे पानी का विश्वास करना मूर्खता है उसी प्रकार बुद्धिजन स्त्री का कभी विश्वास नहीं करते उससे सदा दूर रहना चाहिए और बताया कि समीप जाने से न जाने कब मौ माया का पाश कंठ में डाल ये स्त्री सदा के लिए दास बना ले फिर तो जीवन भर रुदन करना होगा स्वयम स्रिष्टी के स्रजनहार ब्रह्मा जी भी इस माया से वंचित नहीं रह सके बस गुरु जी की यही शिक्षा जड़ सहीत मेरे मस्तिश में प्रवेश कर गई और मैं स्त्री से दूर रहने लगा किन्तु मा आज मेरे सौभाग्य का उदय हुआ तो आपके दर्शन का संयोग भी हुआ आपने मिठ्या का अंधिकार दूर कर सत्य का प्रकाश किया है मैं धन्य हो गया मा अब तो मेरे हाथ का सीधा लोगे न अवश्य यह तो मेरा सौभाग्य है ब्रामण देवता के तो सुरही बदल गया आज से हर्श्त्री मेरी माता है आज सत्य का उद्धाटन करके आपने भूले भटके ब्रामण को सही दिशा दिखाई है स्वामी आप तो गेंद को ऐसे घुमाते हैं मानू प्रत्वी ही आपके हाथों में घुम रही है प्रतीत होता है तुम्हे भी पंच महां भूतत थु ध्यान में आ गए हैं जै जै शिव शंकर जै भोले नात जै जै शिव शंकर जै भोले नात बगवन हिमाले राजा और मैनारानी पधारी हैं उन्हें सम्मान पूर्वक यहां ले आओ जो अग्यानात आओ पधारो राजन अभिनंदन आओ पधारो राजन अभिनंदन आओ पधारो राजन अभिनंदन हम देवादी देव का वंदन करते हैं शतायू भव कहिए इस दिशा में कैसे भूले पड़े भूले नहीं, हम आपके दर्शन करने आये है भला हिमालाय में रहते हुए हम कैलाशनात को कैसे भूल सकते हैं मैं आपको बंदन करते हूँ मा, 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 मा तुम ने मुझे मा कहा मा जितनी बड़ी हैं, तो मा ही हुई न मा शब्द, संबंध और संबोधन मुझे बहुत प्रिये लगते हैं आहा, मन प्रसंद हो गया तुम्हारे मुख से मधूर और सार गर्वित वचन सुनकर यदि मैं तुम जैसे पुत्री को जनम दे सको अवश्य, ऐसा अवश्य होगा, कारण सतीरानी के मुख से निकले वचन, सदा, सत्य और सार्थक होते हैं पुत्री मत मारो, ने रक्षा करो मा, रक्षा करो तुम्हारे, इसलिए तुम्हे मार रहा हुआ के बर मा रक्षा करो मा इस अत्याचारी से रक्षा करो नहीं मा मात्याचारी नहीं यह शंखनी बढ़ी कर्म हीन है, और सारे दिन प्रमाग में पड़ी रहती है मैं वनमें लकडी काट कर इकत्रित करता हूँ और यह कट्थर वी बांदने के लिए तयार नहीं मेरा सारा शरी जवर से पीड़े थे, मैं जवर की अगनी में जल रही हूं मा हाँ सपीराने इसे तो बहुत तेज जवर है यह चूप है तुम अपनी जीवन संगनी को पशु समझते हो, पतनी को पशु समझ कर मारते हो इसकी मार कैसी असय होती है, इसका अनुभाव तुम भी तो करो, लो जेरो इसकी पीड़ा नहीं मा नहीं यह भाला बुरा जैसा भी है, मेरे सौभा की का धनी है, इसे मत मारो मत मारो मा देखो निरलज प्राणी, आग खोल कर देख, तू जिसे मार रहा है, वो तुझे बचा रही है, यह तेरी मार तो सह सकती है, मगर तू किसी दूसरे की मार खाए, यह सहन नहीं कर सकती, कितनी आदर्श पत्ति पाई है रे तुमें, यह तेरी मार खाकर भी तेरा रक्षन कर मेरा प्राज क्षमा करो मा, अध्यान में मैं यह भूल कर बैठा, भविष्च में यह भूल नहीं होगी, विच्छाखा, इसे भवन में ले जाकर इसकी चिकित्सा कर देना, पाकवती, स्वामी, यह माला किसके लिए बना रही हो? अपनी गौ माता को पहनाने के लिए, आज कार्तिक मास के शुकलपक्ष की एकादशी है, आज के दिन गौ पुजन का बड़ा महत्व है, गौ माता को गेहूं, घी, गुड के लड़ों खिलाने से वो अधिक तूद देती है, और उनके गोबर की खात से क्रिशी का आदन बढ़ता है, किन्तु देवी, ये माला तो मंदा भी बना सकती थी, माला वो बनाएगी, तो पुन्य भी तो उसी को मिलेगा ना, मुझे नहीं, फिर इस तरी को तो कुश्रम करते ही रहना चाहिए ना, नाथ, एक विनती करूँ, हमें त्रियो दशी का व्रत करना चाहिए, इस व्रत को करने से पती-पत्नी का दामपत्य जीवन सदा सुखी रहता है, सतीरानी, क्या तुम्हें ऐसी आशंका है, कहीं हमारे जीवन में विशाद उत्पन होगा? नहीं स्वामी नहीं, कदापी नहीं, मेरा अभिप्राय मात्र इतना ही है, कि हम इस व्रत को करेंगे, तो मानो समाज हमारा अनुसरन करके सुख प्राप्त करेगा. तो हमें इस व्रत में क्या करना होगा? प्रदोशकाल में हम मा आध्य शक्ती की प्रशस्ती और स्तुती गान करेंगे. संसारी जन जब हमारा अनुसरन करेंगे तो वे मा की भक्ती और आपकी पूजा करके दोनों की क्रपा भी प्राप्त कर सकेंगे. शुब विचार है, मेरी इच्छा है, मा आध्य शक्ति के स्तूति गान में अन्य देवगणों को भी आमंत्रित करना चाहिए। आपका विचार उत्तम है, ब्रह्मा, विष्णु तथा अन्य देवगणों के सम्मिलित होने से, मानव समाज के लिए इस व्रत का महतु और अधिक बढ़ जाएगा। भ्रिंगी, आया प्रभु, बबम बबम बम भोले, बबम बबम भोले, बबम बबम भोले, सेवक के लिए आज्या प्रभु, ब्रह्म लोक में जाकर ब्रह्माजी से कहना, दो दिन के पश्चात हम त्रोधशी का व्रत करने जा रहे हैं। उसमें सम्मिल्लित होने के लिए वे और देवी सरस्वती सादर आमंत्रित हैं। गया प्रभु, भ्रिंगी पवन वेग से पहुचेगा ब्रह्म लोक में ये गया। और सुनो, व्यकूंट में विश्णुजी और सभी देवताओं को आमंत्रन देना। अवश्य दूँगा प्रभु, भ्रिंगी ये चला ब्रह्म लोक में। नारायन, नारायन, नारायन। आ, स्रजनहार ब्रह्मा जी, सरस्वती माता, देवर्शी और शिरी हरी विश्णुजी के दर्शन पाकर मैं धन्य हो गया। आरे, भ्रिंगी तुम, कब आया। ये तो मुझे भी ग्यात नहीं परमपिता, कि मैं कब आया। पर इतना ग्यात है, मैं क्यों आया। तो कहो न, प्रभु भोले नाथ के आज्या से मैं ब्रह्म लोग गया था। ये पता चला कि आप वैकुंट में पधारे हैं, तो मैं यहां चला आया। प्रभु भोले नाथ और मा सतिराने दो देवसो प्रांथ त्रियोदशी व्रत करने वाले हैं। व्रत आयोजन में मा आदिशक्ति के प्रशस्ते और स्तुतिगान होंगे। उसमें आप सभी शिरी हरी विश्नुजी सहेत साधर आमंत्रे थें। मा आदिशक्ति की पूजा है, तो हम सभी अवश्य सम्मिलित होंगी। त्रियोदशी का व्रत विवाहित दंपत्यों के लिए उत्तम व्रत है। मा के प्रशस्ति गान में ब्रदंग मैं बजाओंगा। मैं और देवी सरस्वती वीनावादन करेंगे। मैं देवराज इंद्र को भी सूचित करता हूं कि निर्ट करने के लिए अपसराओं को साथ ले आए। मा भुवनेश्वरी की प्रशस्ति मैं कहूंगी। करता है। परमपुरातन सत्यसनातन आदिशक्ति महामादन। परमपुरातन सत्यसनातन आदिशक्ति महामाया। महा तेरा गुण सब ने गाया। हे जगदंबा आज तलक तेरा भेद किसी ने न पाया। मा तेरा गुण सब ने गाया। मा तेरा गुण सब ने गाया। तू अनुपम है अत्वितिय है। तू है सब की माता। तू अनुपम है अत्वितिय है। तू है सब की माता। क्या जड़ जंगम, क्या जड़ जेतर। तेरा सब से नाता। सब है तेरे तेरे त्रिष्टी में कोई नहीं पराया। मा तेरा गुण सब ने गाया। मा तेरा गुण सब ने गाया। हम सब है मा तेरे ही बालत। हमें कभी न भुलाना। हम सब है मा तेरे ही बालत। हमें कभी न भुलाना। हम तो जनम भर तेरे रहेंगे। हमको मत ठुकराना। हम पे सदा रखना तुमाता। मिज करुणा की छाया। मा तेरा गुण सब ने गाया। मा तेरा गुण सब ने गाया। मा तेरा गुण सब ने गाया। जय जय भुवनेश्वरि मां, जय आते शक्ति जय मां। जय जय भुवनेश्वरि मां, जय आते शक्ति जय मां। जय जय भुवनेश्वरि मां, जय आते शक्ति जय मां। जय जय भुवनेश्वरि मां, जय आते शक्ति जय मां। जय जय भुवनेश्वरि मां, जय आते शक्ति जय मां। जय जय भुवनेश्वरि मां, जय आते शक्ति जय मां। जय जय भुवनेश्वरि मां, जय आते शक्ति जय मां। जय जय मां। कर दो कर दो कर दो